टीव इंडेस्ट्री में कई अभिनेत्रिया हैं जो आपस में सहेली हैं ऐसी ही दो एक्टर्स हैं सनाय एरानी और दृष्टी धामी ये दोनों ही टीवी की जाने मानी अभिनेत्रिया हैं ये एक दूसरे की काफी अच्छी दोस्त मियें एक दूसरे को बहुत मानती हैं इन दो अगर आप भी सवाल का जवाब चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के एंट तक बने रहना साथ इन दोनों खुबसूरत बालाओं के लिए वीडियो के लाइक तो कर दो चुरू करते हैं खुशी के करदार से प्रसिद्ध हुई अब नित्री सना एरानी से इन इंडस्ट्री मे पर बेस्ट रोल मिल चुका है जिसके चलते हैं अभी टीवी के साथ साथ सोचल मेडिया पर भी काफी पॉपिलर है इनकी सोचल मेडिया पर 2.3 मिलियन फॉलोवर है अब जब यह इतनी लोग पर है तो उसी साब से पर एपिसोड 85-90 रुपे लेती हैं इस तरह इनकी टोटल नेट वर्थ 2-3 मिलियन डॉलर है जिसका यह अपनी लाइफस्टाल पर काफी खर्चा करती है खासकर अपने ड्रेसेज पर इनकी हर एक ड्रेस काफी स्टाइलिश होती है फिर चाहे वो इंडियन हो या मॉर्डन सब में यह अच्छी लगती है जिनका प्राइस 50-60,000 फ्रोडों में ड्रेसेज जोहलरी के टो बात होगी अब बात करते हैं इनके छूते भी काफी स्टाइलिश होते हैं जिन में लॉंग भूट, स्निकर्स और हिल्स शामिल है यह सबी पहनना काफी पसंद करती है अगर बात करें इनके एक पेर शूस की कीमत की तो इनकी कीमत 50- 55,000 होती है अंत में बात कर लेते हैं कार कलेक्शन की तो इनके पास वाइट कलर की स्कोडा कार और साथ में हुंडूई और मारूती जैसी गाड़ियं भी है अब बात करते हैं मदुबाला फेम दिरिश्टी धामी की इन्हें टीवी में आए हुए 13 साल हो चुके हैं और इतने सालों में इन्होंने 5 शोज किये जिसमें से 3 सूपर रिट हुए और जिसके लिए इन्हें कई आवार्ड में बिले इन्हें अब तर जी रिष्टे आवार्ड फोर फेवरिट बेटी और नेट वर्थ होती है इनकी 1 मिलियन डॉलर जिससे लगजिरी लाइफ जीती है अब आप इनकी ड्रेस को देख लो इनकी हर एक ड्रेस काफी शानदार होती है और सबसे हटकर भी होती है इनकी हर एक ड्रेस की कीमत 80,000 रुपे तक होती है अगर इन सुन्दर ड्रेस पर सुन्दर सी जूलरी हो जाए तो ड्रेस में चारचानद लग जाते है इसलिए काफी ब्रेंड़ जूलरी भी पहनना पसंद करती है जो सुन्दर होने के साथ साथ काफी महंगी भी होती है इनके एक नेकलिस की कीमत 90,000 से शुरू होती है ड्रेस जूलरी के साथ इने शूज का भी बड़ा शौक है ये काफी फैशनेबल शूज पहनना पसंद करती है जिनमें लॉंग ब्लैक बूट और हिल्स शामिल है इनके हर शूज ब्रेंड़ होते हैं जो बनाना रिपब्लिक, एनिक लेन और एवरलेन जैसे ब्रेंड के हैं जिनकी शुरुआती कीमत तो एक लाग से शुरू होती है अब अंद तुमें बात कर लेते हैं कार कलेक्शन की तो इनके पास मारूती सुजू की ग्रेंड, आई टैन और टाटा जैसी गाड़ियें तो दोस्तों आपको क्या लगता है इन दोनों में से बैस्ट कौन हुआ आप हमें उनका नाम कॉमेंट वक्स में बता दो और टीवी से जोड़ी और भी बाते जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर डालो ना